Hello friends, welcome back my new blog. I hope कि आप लोग जहाँ भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। फिर से आ गई हूँ प्यारा सा नया सा ब्लॉग लेके। तो गाइज़ आज हम जा रहे हैं बनारस, और बनारस कहाँ कहाँ जाएंगे वो आपको आगे देखने को मिलेगा। तो आज का ब्लॉग जो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, आप लोगों को बहुत ही अच्छे अच्छे प्लेस में दिखाने वाली हूँ आज। तो बहुत ही enjoy होने वाला है, तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहिए, इसकी बिल्कुल मत करिएगा। आप लोगों को आज मैं बनारस पूरा घुमाने की कोशिश करूँगी, तो प्लीज़ आप लोग आज के ब्लॉग में काफ़ी enjoy करने वाले हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिए, इसकी नहीं करिएगा। और एक लाइक ज़रूर कर दीजिए वीडियो शुरू करने से पहले। और चैनल पे जो भी नए आए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ता, ताकि मैं कोई भी ब्लॉग या वीडियो अपलोड करूं तो मैं आपके फ़ोन में सबसे पहले पहुंचे और आप हमारा वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स गो, आगे मिलते हैं आप लोगों से। कौन कौन जा रहा है मैं गाड़ी में आप लोगों को दिखाऊंगी, तो चलिए चलते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, मैं हम लोग घर से निकल गए हैं और मैं हूँ और पतिदेव जी हैं और दोनों बच्चे हैं। अम्मा पिताजी घर पे ही हैं क्योंकि आज मतलब कि हम लोगों को पूरा दिन लगने वाला है और अम्मा पिताजी नहीं गए हैं। तो घर का सुबह का सारा काम मैं निपटा दी थी और अब हम लोग जा रहे हैं और आगे हमें कोई मिलने वाला है। और देखिए यहाँ आ गई है रश्मि और देवर जी, यानी कि मामा ससुर के बहू बेटे जो हैं, देवर देवरानी लगते हैं, ये लोग भी साथ में चल रहे हैं। तो इन्हीं लोगों के साथ हम भी जा रहे हैं, हम लोग भी जा रहे हैं। तो आज पूरा बनारस घूमने वाले हैं। हालांकि आज हम लोग काफ़ी एक्साइटेड हैं। आप लोगों से मैं बता दूं कि हम मतलब कि मैं, रश्मि और दोनों बच्चे, चार लोग तो कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड हैं। पतिदेव जी और देवर जी लोगों का तो कोई नहीं समझ में आता इन लोगों का। तो क्या है फ्रेंड्स कि आप लोगों को टाइटल देख के पता चल ही गया होगा कि हम लोग जो ज, मतलब कि जा रहे हैं वाटर पार्क, बनारस के <laughs> वाटर पार्क। तो फ्रेंड्स क्या है ना कि हम लोग फर्स्ट टाइम जा रहे हैं और बच्चों बच्चों की ज़िद की वजह से मेरा भी काफ़ी दिन से मन था, लेकिन मतलब कि मैं अकेले थोड़ी जा पाती, लेकिन बच्चे काफ़ी ज़िद किए थे जाने के लिए क्योंकि हम लोग कभी गए नहीं हैं वाटर पार्क। तो बच्चों की वजह से आज सोची कि चलो मैं भी अपना शौक़ पूरा कर लेती हूँ। और हस्बैंड जी को तो बिल्कुल भी शौक़ नहीं है इन सब चीज़ों का, लेकिन मुझे तो शौक़ है। लेकिन अब मेरे शौक़ की वजह से नहीं ले जाते हैं क्योंकि उनको नहीं अच्छा लगता है ये सब चीज़ें। और हालांकि घूमना फिरना तो हो जाता है हम लोगों का, हमेशा ही कहीं ना कहीं जाना आना हो जाता है, लेकिन ऐसे जगहों पे हम लोग बहुत ही कम जा पाते हैं। वाटर पार्क तो हम मतलब कि लाइफ में पहली बार जा रही हूँ, रश्मि भी पहली बार जा रही है। और दोनों बच्चे मतलब कि नमन का तो स्कूल से टूर हो गया था तो एक बार वो वाटर पार्क चला गया था। प्रियम का भी फर्स्ट टाइम है और हस्बैंड जी को और देवर जी को कोई इंटरेस्ट ही नहीं है, तो ये लोग भी मन मतलब कि मना कर रहे हैं जाने के लिए। तो यहाँ हम लोग आ गए हैं वाटर पार्क के पास गाइज, और जो है यहाँ हम लोग गाड़ी को पार्किंग में लगा दिए हैं। तो चलिए आपको मैं बता दूँ कि हम लोग बनारस के वाटर पार्क में आए हैं, जो कि मतलब बनारस का नंबर वन का पार्क है वाटर पार्क, जिसका नाम है funtasia water park resort. और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छा है गाइस। तो चलिए यहाँ अब हम लोग एंट्री कर दिए हैं और बच्चे और पतिदेव जी, देवर जी लोग मतलब आगे चले गए हैं, लोग टिकट ले रहे हैं। और इन लोगों का बिल्कुल भी इच्छा नहीं था मतलब देवर जी का और हस्बैंड जी का कि हम लोग अंदर जाएंगे, लेकिन हम लोग ही फोर्स किए कि क्या करेंगे आप लोग बाहर खड़े होके, चलिए अंदर चलिए। तो फिर ये लोग भी तैयार हो गए हैं जाने के लिए। तो यहाँ देखिए गाइज़ ये लोग टिकट ले रहे हैं और आपको मैं बता दूँ कि एक लोगों का प्राइस है पाँच सौ रुपये। तो देखिए गाइज़ ये जो टिकट है ना सबके मतलब कि हाथों पे लोग बांध देते हैं, लगा देते हैं। ये टिकट जो है वाटर प्रूफ होता है, वो इसलिए मतलब लगा रहे हैं हाथों में क्योंकि लोग चीटिंग करने लगते हैं। तो ये जब हम लोग एंट्री करते हैं तो ये हाथों में लगा दिया जाता है, फिर जब हम लोग बाहर निकलेंगे तो ये हाथ मतलब कि कट कर दिया जाएगा हाथों से, ताकि लोग दोबारा न जा पाए इस टिकट की वजह से। तो काफ़ी लोग चीटिंग करने लगते हैं, तो इसलिए ये रूल रखा रखा गया है फ्रेंड्स। तो यहाँ देखिए हम लोग अंदर आ गए हैं। अब यहाँ क्या है कि अब हम लोगों को लेने हैं कॉस्ट्यूम, क्योंकि हम लोग घर से कपड़े तो लाए नहीं हैं। और मतलब कि सही पूछिए तो मैं तो मुझे तो कुछ आइडिया भी नहीं था इसके बारे में कि यहाँ मैं फ़र्स्ट टाइम आ रही हूँ। आप देख सकते हैं कितना बड़ा वाटर पार्क है ये, यहाँ से एंट्री होती है। तो यहाँ से हम लोग ले रहे हैं मतलब कि कॉस्ट्यूम। और यहाँ मतलब क्या है कि हम छः लोग हैं तो छः लोगों के लिए लिया जा रहा है गाइज। और एक लोगों के कॉस्ट्यूम का दाम प्राइस है पचास रुपये। तो यहाँ से हम लोग लेके फिर निकल रहे हैं। तो यहाँ देखिए मैं <laughs> और रश्मि चेंज करके आ गए हैं कपड़े। और फ़र्स्ट टाइम ऐसे कपड़े पहन रही हूँ लाइफ में और बड़ा बड़ा अजीब सा लग रहा था। तो यहाँ पे देखिए लॉकर मिला है हम लोगों को, अपने कपड़े, पर्स, जो भी सामान है, मोबाइल, सब कुछ इसमें हम लोग चप्पल जूते मतलब लॉकर में अपने अपने सब रख देंगे। और फिर देखिए इसका भी प्राइस था पचास रुपये, मतलब कि एक लॉकर का। और यहाँ से अब हम लोग निकल गए हैं। और फ़र्स्ट टाइम बचपन से मैं कभी भी मतलब ऐसे कपड़े नहीं पहनी थी, आज मैं फ़र्स्ट टाइम पहनी, वो भी पब्लिक प्लेस पे। बड़ा अजीब सा लग रहा था मुझे। तो गाइस देखिए सब लोग आगे आगे चले गए हैं, मैं हूँ और उसके हमारे पीछे रश्मि है। तो यहाँ देखिए यहाँ से एंट्री होती है, आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। और चलिए दिखाते हुए चल रही हूँ, यहीं से एंट्री होती है। पतिदेव जी को मैं बोली कि आप आगे आगे चलिए, बच्चे चले गए थे और देवर जी थे तो और रश्मि जो है पीछे पीछे थी, तो उसको बड़ा मतलब कि अनकंफर्टेबल महसूस कर रही थी, लेकिन मैं इनसे बोली कि आप आगे आगे रहिएगा। तो रश्मि और मैं पीछे पीछे थे हम लोग। और मतलब कि साथ में थोड़ा सा रहते हैं ना तो अच्छा लगता है। तो यहाँ देखिए जो है हम लोग आ गए हैं और बच्चे पहले ही पानी में घुसे अंदर।
और ये लोग पहले ट्राई कर रहे थे क्योंकि सबका फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था यहाँ वाटर पार्क में और बच्चों के बाद मैं और रश्मि भी पानी में जंप कर गए और खूब enjoy किए हम लोग। सच बताऊँ तो आपको मैं ये सजेस्ट करना चाहूँगी गाइस कि जब भी आप ऐसे जगहों पे जाइए ना तो आप अपनी कंपनी के लिए किसी न किसी को साथ में ले जाइए, क्योंकि अकेले नहीं अच्छा लगेगा। तो यहाँ मेरे साथ रश्मि थी ना तो मैं खूब enjoy की और अगर रश्मि नहीं होती तो शायद इतना मैं enjoy नहीं कर पाती। और देवर जी से मैं बोली कि आप थोड़ा सा वीडियो बनाइए तो यहाँ हम लोग क्या किए कि ऊपर से हम लोग ट्राई कर रहे थे कि चलो ऊपर से थोड़ा सा स्लैब किया जाएगा। और रश्मि को तो स्विमिंग करनी आती है, बट मुझे नहीं आती है, मुझे पानी में थोड़ा सा अजीब सा लगता है। और यहाँ देखिए रश्मि जो है ऊपर से आ गई नीचे एकदम पानी में, उसको एक मिनट भी नहीं लगा। और मुझे तो सोचना पड़ रहा था कि मैं ऊपर से नीचे आऊँ तो कैसे आऊँ, क्योंकि मुझे डर लगता है पानी से। तो ये लग रहा था कि अंदर जाके मैं पानी में डूब न जाऊँ, लेकिन हालाँकि इतना गहरा पानी नहीं था, फिर भी मुझे डर लग रहा था। तो गाइस देखिए यहाँ हम लोग आ गए हैं दूसरी साइड में और यहाँ मतलब कि ऊपर से आपको फव्वारे जैसे मतलब कि पानी गिर रहे थे और नीचे एक साइड में जेंट्स लोग, एक साइड में लेडीज़ लोग डांस करते हैं। तो हम लोग भी यहाँ खूब enjoy किए, खूब मस्ती किए, खूब डांस किए मैं और रश्मि। और यहाँ देखिए हस्बैंड और दोनों बच्चे, ये लोग भी थोड़ा सा पिक मैं निकाली लोगों का और प्रियम सोचा कि वीडियो बना रही हैं, भाग गया वो। और यहाँ देखिए जो है देवर जी और पतिदेव जी, ये लोग भी खूब मस्ती किए। तो मैं सोची फ्रेंड्स कि इन लोगों का भी मैं वीडियो थोड़ा सा बनाती हूँ, लेकिन कोई ना कोई आगे आ ही जा रहा था। तो ये लोग भी लास्ट फाइनल फाइनली मतलब कि पानी में कूद ही गए थे और नहीं आ रहे थे पहले, लेकिन जब आए ना तो ये दोनों खूब enjoy किए, मतलब कि बच्चे और ये दोनों दोनों लोग मतलब चारों लगभग खूब enjoy किए। और मैं और रश्मि अपना अलग अलग थे। तो इन लोगों का मैं आई थी थोड़ा सा वीडियो बनाने के लिए, मैं सोची चलिए आप लोगों का भी मैं थोड़ा सा वीडियो बनाती हूँ। तो रश्मि एक साइड थी और यहाँ हम लोग, मैं इन लोगों का वीडियो बना रही थी, ये लोग खूब enjoy किए और मुझे हंसी आ रही थी पतिदेव जी के ऊपर कि पहले तो ये आ नहीं रहे थे, भाव खा रहे थे, लेकिन जब आए ना तो कुछ भी स्किप करने की कोशिश नहीं किए, हर जगह का enjoy किए। और यहाँ देखिए इतनी ऊंचाइयों से मतलब कि स्लैब किया जाता है पानी में, तो हम लोगों के बस का तो नहीं था ये चीज़ और डर लगता है। और ऊपर से देखिए बच्चे आ रहे थे, तो दोनों बच्चे हमारे ऊपर से आ रहे हैं नीचे और मतलब कि फ़र्स्ट टाइम ये लोग मतलब ऐसा किए तो <laughs> बड़ा मतलब कि मुझे यहाँ पे सारे वायर्स म्यूट करने पड़ रहे हैं क्योंकि म्यूजिक चल रहे थे ना तो कॉपीराइट आ जाता है, इसलिए सारे वायर्स म्यूट करने पड़े। तो यहाँ पे मुझे इतनी तेज़ हंसी आई इन दोनों को देख के कि पूछिए मत।
और ये लोगों को भी मतलब कि बहुत enjoy किए, बहुत मज़ा आया इन दोनों को। तो बच्चों की खुशी में ही अपनी खुशी होती है और सच बताया, बताएँ तो आज बच्चों की वजह से मैं भी लाइफ में फ़र्स्ट टाइम इतना enjoy की। और हालांकि हम लोग घूमे फिरे तो बहुत हैं, लेकिन ऐसे प्लेस पे तो जान लीजिए बस फुल मस्ती, एकदम माइंड फ्रेश हो जाता है। अगर आप आएंगे ना तो सच में बहुत ही अच्छा लगा। मुझे इतना मतलब कि आइडिया नहीं था कि यहाँ पे आने के बाद इतना अच्छा लगेगा। और यहाँ का व्यू भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत था। और जब हम लोग घर से निकले थे, यानी कि जब यहाँ आ रहे थे ना, तो रास्ते में बहुत तेज़ धूप थी, लेकिन यहाँ पहुँचते ही एकदम मानसून जो है एकदम बहुत ही अच्छा हो गया, बहुत ही अच्छा मतलब कि मौसम हो गया था, बादल एकदम हो गया था, ठंडा ठंडा हवा चल रहा था, तो काफ़ी अच्छा लग रहा था पानी में और हम लोग खूब enjoy किए। तो यहाँ का देखिए इस तरीके से लहरों वाला ये है स्विमिंग पूल, यहाँ एकदम बहुत फोर्स से लहर चलता है। तो बच्चे निकल गए हैं पहले एक साइड में, मतलब एक बार में बॉयज़ लोग होते हैं, फिर एक एक बार में कपल लोग होते हैं। तो यहाँ देखिए हम लोग भी एंट्री किए थे। तो मैं हूँ, रश्मि है, और उसके बाद हम लोग खूब यहाँ से भी enjoy किए। और इसके बाद जो है यहाँ से हम लोग निकलते हुए अब चल रहे हैं दूसरे साइड में फ्रेंड्स। तो आप लोगों को मैं सब कुछ दिखाते हुए और बताते हुए चल रही हूँ। एक बार सोची कि मैं म्यूज़िक ऐड कर दूँ, लेकिन फिर सोची कि आप लोगों को पता नहीं चलेगा कि कहाँ क्या है, तो इसलिए मैं बताते हुए चल रही हूँ। तो आप लोगों को दिखा दूँ कि गाइस देखिए ये इसका व्यू कितना ही खूबसूरत लग रहा है और आप लोगों को कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए गाइज़ अब हम लोग ना वहाँ से अब आ गए हैं दूसरे साइड में और निकल रहे हैं, मतलब कि पूरा वाटर पार्क हम लोग घूम रहे हैं और काफ़ी ये काफ़ी स्पेस में है, बहुत ज़्यादा स्पेस में है और काफ़ी बड़ा है, इसीलिए मतलब कि बनारस का नंबर वन का वाटर पार्क माना गया है। तो यहाँ का भी मैं व्यू आप लोगों को दिखा रही हूँ। देखिए जैसे गुफा टाइप में गया है ये, मतलब कि किनारे किनारे इसके पूरे स्विमिंग पूल के किनारे किनारे इसी तरह तरीके से बना हुआ है। आगे मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। तो एक बार तो हम लोग सोचे कि हमारे जौनपुर में भी वाटर पार्क है, वहीं पे चला जाएगा, लेकिन फिर दिमाग में आया कि अगर वहाँ जौनपुर में जाएंगे ना तो फ्री माइंड से enjoy नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कोई ना कोई लोकल रहेगा ना तो कोई ना कोई जान पहचान का मिल जाएगा। तो इसलिए हम लोग सोचे फ्रेंड्स कि बनारस तो जाना ही है और चलिए तब जब जाना ही है तो वहीं का वाटर पार्क हम लोग घूम लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम लोग आए हैं और सच बताऊँ तो जो आगे आप लोगों को पर्सन दिख रहे होंगे ना, इनको देख के हमें इतनी ज़्यादा हंसी आई <laughs> कि पूछिए मत, पता नहीं क्यों ये खड़े हो के बस अपना पेट ही धुल रहे थे। <laughs> और आने जाने का रास्ता है बॉन्ड कर दिए थे तो मुझे और रश्मि को बहुत हँसी आई। तो यहाँ देखिए हम लोग enjoy भी कर रहे हैं और आप लोगों को मैं दिखाने की भी कोशिश कर रही हूँ इसका पूरा ओवरव्यू। और और सही बताऊँ तो मैं अपना फ़ोन नहीं लेके आई थी पानी में, क्योंकि मेरा फ़ोन वाटर प्रूफ नहीं है, नॉर्मल फ़ोन है मेरा। और मतलब सभी का फ़ोन जो है लॉकर में रखा गया था और मतलब कि जो भी गोल्ड के हम लोग पहने थे ना गले में, कान में, वो सब निकाल दिए थे, क्योंकि पानी के झटके से कभी-कभी ऐसा होता है कि डर लगता है कि कहीं खुल के निकल न जाए। तो ये मोबाइल जो है देवर जी का था, क्योंकि उनका वाटर प्रूफ फ़ोन है, आईफोन था, तो ये आईफोन से ही सारा वीडियो बन रहा है इस बार का। उन्हीं के फ़ोन से सारा वीडियो बना यहाँ का गाइस। और बस ओपनिंग मैं मतलब एंट्री तक मैं अपने फ़ोन से की थी, बाकी यहाँ पानी में सारा फ़ोन, सारा वीडियो उन्हीं के फ़ोन से बना और हम लोगों का सबका फ़ोन जो है रखा गया था लॉकर में। तो यहाँ जो है देखिए हम, मैं और रश्मि हम दोनों खूब enjoy किए और पतिदेव जी और देवर जी ये लोग एक साइड में थे और बच्चे एक साइड में। बच्चे तो उन लोगों का तो पता ही नहीं चल रहा था कि कहाँ हैं वो लोग, कि मतलब कि इतना वो लोग enjoy किए ना, जितने भी टाइम थे यहाँ पे पूरा फुल मस्ती, जान लीजिए पैसा वसूल जिसको कहा जाए ना वही है कि एक लोगों के पीछे छः सौ रुपया लगा, लेकिन सच बताऊँ तो पैसा वसूल मस्ती है यहाँ पे। आने के बाद बहुत ही अच्छा लगा, मतलब कि फुल enjoy हम लोग किए। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम लोग पानी से भीग रहे हैं और आप लोगों को मैं बस थोड़े-थोड़े क्लिप दिखा रही हूँ। आप लोग ऐसे मेरे वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे होंगे और क्या सोच रहे होंगे मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन मैं कोशिश की हूँ कि बस एक मेमोरी कवर कर लूँ अपने लोगों का, क्योंकि ये सब टाइम बार बार नहीं आता है। चैनल के ज़रिए हम क्या करते हैं कि अपनी मेमोरी कवर कर रहे हैं, क्योंकि कभी न कभी तो हम भी बुढ़ापे में आएंगे ही, तो फिर यही देख देख के खुश हो जाएंगे कि चलो हम भी कभी ऐसे enjoy किए थे। <laughs> तो गाइस देखिए अब उधर से अब हम लोग निकल गए हैं और चल रहे हैं अभी दूसरी साइड में। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो हम लोग पहले ही आ गए थे और फिर मैं आई हूँ अभी, मतलब कि इसका वीडियो नहीं बनाए थे, तो मैं सोची कि चलो आप लोगों को मैं थोड़ा सा दिखा दूँ। यहाँ पे हम लोग खूब मतलब कि भीगे थे, मैं और रश्मि, और खूब यहाँ वीडियो बना, फ़ोटो मतलब पिक निकाला गया। और ये देखिए ऊंचाई पे कितने ज़्यादा ऊंचाई पे यहाँ से निकाला गया है, मतलब कि ऊपर से आना पड़ रहा है। तो देवर जी बोल रहे थे कि तुम आप लोगों को जाना है तो आप लोग जाइए, लेकिन मैं और रश्मि, रश्मि का तो पता नहीं, लेकिन मेरी तो हिम्मत नहीं पड़ी कि भाई इतने ऊपर से अगर आएंगे ना तो पक्का कमर तो डैमेज होगा ही होगा और शरीर भी जाएगा मेरा, तो इसलिए हम तो नहीं वहाँ गए। तो यहाँ मैं और रश्मि भी ऐसे ही बस enjoy करते हुए आगे चल बढ़ते जा रहे हैं।
मतलब कि जितना हो सका हम दोनों फुल मस्ती किए, full enjoy किए और बहुत ही अच्छा लगा। तो यहाँ आ गए हैं गाइस एकदम मतलब कि अभी दूसरा साइड है। और यहाँ आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत है, जैसे लग रहा है कि पहाड़ों से पानी गिर रहा है। और यहाँ मतलब कि लास्ट में हम लोग यहीं नहाए थे ताकि थोड़ा सा शरीर जो है एकदम क्लीन हो जाए, क्योंकि सब मतलब पानी में सब लोग थे ना, तो बस मन को बस बड़ा मतलब कि मान के हम लोग अंदर घुसे थे सबके साथ। लेकिन जब फाइनली हम लोग निकलना, हम लोगों को निकलना हुआ ना, तो इसके नीचे आए और यहाँ से हम लोग नहा के तब बाहर निकले हैं। तो आपको लोगों को मैं दिखा रही हूँ यहाँ का ओवरव्यू और यहाँ मतलब कि इस कॉर्नर का। तो आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा खूबसूरत है। और ये देखिए जो उधर मैं आपको दिखा रही थी, देखिए साइड साइड से इसके पानी जो है ऐसे ही साइड साइड से बना हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं और हस्बैंड हम लोग थोड़ा सा देवर जी से बोले कि थोड़ा सा आप पिक निकाल दीजिए, तो वीडियो और पिक दोनों यहाँ पे निकालें हम दोनों लोगों का। और फिर देखिए कितना खूबसूरत व्यू यहाँ का लग रहा है। तो इसके बाद पतिदेव जी उधर चले गए। उसके बाद मैं बोले कि आप लोग भी खड़े हो जाइए, तो आप लोगों का भी मैं थोड़ा सा वीडियो पिक निकाल लूँ। तो वहाँ से अब हम लोग निकल गए हैं गाइज़। और यहाँ पे सारे वॉइस म्यूट करने पड़ रहे हैं क्योंकि सारे मतलब कि वीडियो में म्यूजिक ही म्यूजिक चल रहे थे। तो हम लोग खूब enjoy किए। आप लोगों को बताइए कि enjoy आया इस वीडियो में कि नहीं, आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। अब यहाँ से अब हम लोग निकल गए, निकल रहे हैं और बच्चे भी एकदम खुश हो गए, हम लोग भी खुश हो गए। फुल मस्ती, मतलब कि पैसा वसूल था ये picnic हम लोगों का। तो गाइस चलिए अब हम लोग यहाँ से जाने वाले हैं घाट पे, यानी कि गंगा घाट पे जाने वाले हैं और आरती देखने वाले हैं। तो अगला वीडियो आप लोगों को वही मिलेगा, गंगा आरती का और गंगा घाट का। तो अगला वीडियो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा आने वाला है। तो प्लीज़ आप लोग चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और वीडियो पसंद आया हो फ्रेंड्स तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। तो चलिए आज के लिए इजाज़त चाहती हूँ, मिलती हूँ किसी ऐसे ही प्यारे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, जय Shri Ram. Thanks for watching my video.